हाय एवरीवन, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत है। सो, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Mr beast के बारे में। दोस्तों आप में से काफ़ी सारे लोगों को पता नहीं होगा, तो अगर नहीं पता तो मैं थोड़ा सा बता दूं, लेकिन मैक्सिमम लोगों को पता होगा कि Mr beast कौन है। दोस्तों ये एक बहुत बड़े यूट्यूबर है, इंडिविजुअल क्रिएटर। इनका यूट्यूब चैनल है खुद का Mr beast के नाम से, और सब्सक्राइबर्स अभी आप लोग देख सकते हो 95 मिलियन, 100 मिलियन सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं। भाई बहुत बड़ा नंबर है। यहाँ इंडियन क्रिएटर्स जो होते हैं उनका मैक्सिमम 30 मिलियन प्लस सब्सक्राइबर्स है कैरी मिनाटी का, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देख सकते हो 95 मिलियन सब्सक्राइबर्स है, मतलब 100 मिलियन होने वाले हैं। आप समझ रहे हो कितना बड़ा नंबर है 95 मिलियन। तो दोस्तों इन्होंने जब यूट्यूब चैनल, आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि इन्होंने यूट्यूब चैनल कब स्टार्ट किया था, इतने सब्सक्राइबर इन्होंने आखिर कैसे कंप्लीट किया, इतना बड़ा यूट्यूब चैनल आज ये बना कैसे, करोड़ों रुपये में मंथली का इनकम होता है इनका, ठीक है। टोटल व्यूज अगर आप लोग देखोगे ना तो बिलियंस में आते हैं, देख सकते हो। इनकम तो करोड़ों में होता है, कितना करोड़ होता है वो आप लोग अंदाजा भी नहीं लगा सकते क्योंकि ये यहाँ के यूट्यूबर नहीं है। पूरा डिटेल में आज की इस वीडियो में मैं इनके बारे में बता रहा हूँ। उससे पहले चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं बताना चाहूंगा, देखिएगा मार्केट में अभी काफी सारे ऐसे एप्लीकेशन है जहां पर आप लोग गेम खेल के पैसे कमा सकते हो। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं जिस एप्लीकेशन के बारे में आपको इंट्रोड्यूस कर रहा हूं जिसका नाम है रॉयल पोकर। दोस्तों ये एप्लीकेशन बाकी सारे एप्लीकेशन से काफी ज्यादा डिफरेंट है। ये सिर्फ पोकर गेम खेलने वाला एप्लीकेशन नहीं, इसमें और भी काफी सारी चीजें हैं। बिलीव मी दोस्तों, ये एक बहुत ही ज्यादा ईजीएस्ट वे है जहां से आप लोग बहुत सारा रियल मनी कमा सकते हो। यहाँ पर सिर्फ दोस्तों आपको गेम नहीं खेलना है, इसको आप अपने दोस्तों के साथ भी रेफर कर सकते हैं। और ये टू नेटवर्क में भी इतना ज्यादा स्मूथली चलता है कि मत ही बोलो। लाइक दोस्तों इसमें विविड साउंड इफेक्ट्स है, ठीक है, फुल एंड स्विच है, एंड इसका ग्राफिक डिजाइन जो है ना दोस्तों ये काफी ज्यादा बेहतरीन है। साथ ही दोस्तों इसमें विजुअल इंटरफेस भी है जो कि दोस्तों आपको ऐसा फील कराएगा ना कि रियल कसिनो आपके फोन में आ गया। एंड दोस्तों ये आरएनजी वेरिफिकेशन सर्टिफाइड है बाय आईटेक लैब। इससे दोस्तों ये पता चलता है कि ये hundred percent safe, secure and legal भी है। एंड दोस्तों यहाँ पर सेकंड वे है जहां से आप लोग और भी पैसे कमा सकते हो। लाइक आप अपना इन्विटेशन लिंक को किसी के साथ शेयर करो, जैसे ही उस लिंक से वो अपने रॉयल पोकर को जो है इंस्टॉल करेगा, उसके बाद वो आपका रेफरल बन जाएगा और उसके बाद वो जब भी रिचार्ज करेगा उसका फाइव परसेंट एज कमीशन आपको मिलता रहेगा लाइफ टाइम। एंड दोस्तों यहाँ पर थर्ड वे ये है कि जहां से आप लोग पैसे कमा सकते हो। लाइक करना क्या कि आपको एक ना क्लब क्रिएट करना है, उसके बाद इसको इन्विटेशन लिंक को किसी के साथ शेयर करना है, वो जैसे ही वहां पर जो है रजिस्टर करेगा वो आपका क्लब मेंबर बन जाएगा। उसके बाद दोस्तों उसका सर्विस फी के रूप में आपको हमेशा कैश रिवॉर्ड्स मिलता रहेगा। एंड दोस्तों आप जो भी यहाँ पर विनिंग करोगे, जो भी पैसा, उसको आप आराम से विड्रॉल कर सकते हैं, इंस्टेंट पे आउट दे देता है किसी भी अकाउंट में। सो दोस्तों देर किस बात के, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया, जाकर के रॉयल पोकर को डाउनलोड कीजिए एंड पैसे कमाना शुरू कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर विकीपीडिया में अगर आप लोग जाओगे ना, गूगल में Mr beast लिख करके सर्च करोगे तो इनके बारे में आप लोग को डिटेल मिल जाएगा। लाइक ये कहाँ से है, इनका क्या नाम है। तो अभी आप लोग देख सकते हो इनका नाम जो है ना वो ये है जिम्मी डोनाल्डसन, ठीक है। इनका जो है जन्म उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ था और ये कहाँ से है, अमेरिकन यूट्यूबर है, ये देख सकते हो Mr beast.
अब दोस्तों इनके बारे में तो हम लोग जान गए इनका नाम, ठीक है, और ये अमेरिका से है, मतलब कि फॉरेन के यूट्यूबर है, इंडियन यूट्यूबर नहीं है। अब इनके बारे में थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर दोस्तों डिस्कशन करेंगे कि आखिर इनका चैनल कैसे ग्रो हुआ, ठीक है, स्टार्टिंग इन्होंने कहाँ से किया था। अभी इनके बारे में मुझे बहुत कुछ पता हुआ, ठीक है, मैंने इनके बारे में थोड़ा बहुत रिसर्च किया था। आज ही के डेट पे मैंने काफ़ी सारा रिसर्च किया कि इन्होंने यूट्यूब कब स्टार्ट किया था, कैसे किया था और इनका चैनल इतना जो है ग्रो कैसे हो गया। तो सबसे पहली बात कि इन्होंने दोस्तों यूट्यूब जो स्टार्ट किया था ना, वो किया था 2013 में। 2013 में इन्होंने अपना यूट्यूब चैनल को स्टार्ट किया था। उस टाइम दोस्तों आप लोग समझ के देखो कि उस टाइम मुझे 2013 में यूट्यूब के बारे में पता भी नहीं था, पता तक नहीं था। मतलब मैंने यूट्यूब को स्टार्ट किया 2016 में, मतलब तीन साल पहले ही इन्होंने यूट्यूब स्टार्ट कर लिया था। उस टाइम मुझे तो यूट्यूब के बारे में भी नहीं पता था। तो दोस्तों इन्होंने जो यूट्यूब चैनल अपना स्टार्ट किया था ना, वो एक फ़ोन से स्टार्ट किया था। अब आप लोग इसमें फ़ोन जो था वो था आईफोन फाइव। आईफोन फाइव उस टाइम का सबसे ओल्डेस्ट फ़ोन, ठीक है, मतलब उस टाइम का लेटेस्ट फ़ोन था, अभी तो बहुत पुराना हो गया। इसी वाला फ़ोन से इन्होंने अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया था 2013 में। अब इन्होंने इनके बारे में मैंने रिसर्च कैसे किया, इनका मैंने एक इंटरव्यू देखा, एक यूट्यूब चैनल पे इनका इंटरव्यू देखा जो कि 16 मिनट का इंटरव्यू था। उसमें इन्होंने अपने बारे में काफ़ी सारा बात बताया है कि इन्होंने कैसे यूट्यूब पर आया, कैसे स्टार्ट किया। तो दोस्तों इन्होंने जब स्टार्ट किया था तो इनका कहना भी यही है, सारे यूट्यूबर्स कहता है, यहाँ पे मैं भी बोलता हूँ, ये भी बोलते हैं, अगर आपको यूट्यूब पे आना है तो आपको एक्सक्यूजेज नहीं चलता है। काफ़ी सारे लोग जो है ना एक्सक्यूजेज काफ़ी ज़्यादा देते हैं, लाइक मेरे पास कैमरा नहीं है, कोई बोलेगा मेरे पास अच्छा माइक नहीं है, मेरे पास बैकग्राउंड नहीं अच्छा नहीं है, मेरा घर नहीं है तो मेरा लाइट नहीं है। ये एक्सक्यूजेज इन्होंने भी इंटरव्यू में बोला कि एक्सक्यूजेज नहीं देना चाहिए। आप समझ सकते हो आज 95 मिलियन वाला यूट्यूब चैनल जो है उन्होंने भी अपना चैनल फ़ोन से ही स्टार्ट किया था। उस टाइम इनके वीडियोस का क्वालिटी उतना भी अच्छा नहीं होता था, तो सबको ही स्टार्टिंग जो है ना फ़ोन से ही मैक्सिमम यूट्यूबर्स स्टार्ट किए हैं। तो इन, इन्होंने भी अपना चैनल 2013 में फ़ोन से ही किया था और फ़ोन से ही इन्होंने अपने चैनल पर 100 के सब्सक्राइबर्स हिट कर लिया था, एक लाख सब्सक्राइबर्स। थोड़ा सा मेरे से भी इनका स्टोरी मिलता जुलता है। मैंने भी दोस्तों फ़ोन से ही 100 के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट किया था और इन्होंने भी फ़ोन से ही अपना 100 के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट किया था। उनके बाद इन्होंने बताया इंटरव्यू में कि इन्होंने फिर यूट्यूब से अर्न कर करके, ठीक है, यूट्यूब से कमाई करते करते इन्होंने अपना चैनल के लिए इन्वेस्टमेंट शुरू किया, इन्वेस्ट करना शुरू किया, लाइक कैमरा खरीदना, ठीक है, ट्राईपॉड खरीदना, माइक खरीदना, वो कमा कमा करके शुरू किया। और मैंने भी दोस्तों सेम टू सेम ऐसा ही किया था, ठीक है। मैंने भी हंड्रेड का होने के बाद मैंने एक पहला लैपटॉप लिया था, लैपटॉप के बाद मैंने दोस्तों एक कैमरा लिया था और उसके बाद माइक्स वगैरह जो कुछ होता है सब कुछ लिया था, ट्राईपॉड वगैरह। तो हंड्रेड के सब्सक्राइबर इन्होंने फ़ोन से ही कंप्लीट करके सारा कुछ लिया, उसके बाद धीरे धीरे इन्वेस्ट करना शुरू किया। तो इनका ये कहना था। तो आप लोग भी एक्सक्यूजेज देना सबसे पहली बात तो छोड़ दो। आज इतने बड़े यूट्यूबर नहीं बनते अगर ये भी एक्सक्यूजेज देते कि मेरे पास कैमरा नहीं है, माइक नहीं है, तो मैं कैसे यूट्यूबर बन सकता हूँ। तो दोस्तों उसी इंटरव्यू में इनसे एक क्वेश्चन पूछा गया कि वीडियो कैसे बनाना चाहिए, कैसा बनाना चाहिए कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को देखें, इंगेजमेंट हो आए।
तो इनका कहना यह था ना कि वीडियो की स्टार्टिंग में जब आप वीडियो को स्टार्ट करते हो तो अपने वीडियो का ओवरव्यू देना सीखो। जैसे दोस्तों ये काम मैं भी काफ़ी बेहतर तरीके से करने की ट्राई करता हूँ। जैसे मैंने वीडियो को स्टार्ट किया, स्टार्ट करके मैं बताता हूँ कि आज की इस वीडियो में मैं क्या क्या आपको बताने वाला हूँ, जिससे आपके अंदर एक क्यूरियोसिटी जागती है कि हाँ इस वीडियो में मुझे हमें ये ये चीज़ देखने को मिलेगा। ये सिर्फ हमारे टेक वीडियो पे मैं ऐसा करता हूँ ना, हर एक वीडियो पे आप ये चीज़ कर सकते हो। पहले अपने वीडियो का ओवरव्यू दो कि आपको उस वीडियो में आप अपने ऑडियंस को क्या बताने वाले हो। लाइक हाइप बनाना उसी को बोलते हैं, ओवरव्यू देना उसी को बोलते हैं। लाइक अगर आप व्लॉग्स भी बनाते हो, इससे देखिए मैं काफ़ी चीज़ आप लोगों को सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर आप व्लॉग्स भी बनाते हो तो व्लॉग्स में ना जो स्टार्टिंग में उस पूरे व्लॉग का जो पार्ट्स है उसमें से जो मेन मेन जो इंटरेस्टिंग पार्ट है ना, मेन मेन जो पार्ट्स है उसको छोटा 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 कट कट के स्टार्टिंग में ही लगा देना, उसके बाद ब्लॉग को स्टार्ट करना। लाइक मैं भी ये काम करता हूँ, मेरे भी ब्लॉग चैनल पे ब्लॉग्स देखना आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये चीज़ मैं भी करता हूँ। स्टार्टिंग में ही आप जब main main entertaining interesting parts को लगा देते हो तो लोगों के अंदर में ना एक जिज्ञासा जाग जाती है कि चलो ये ये चीज़ हमें पूरे ब्लॉग में अभी आगे देखने को मिलेगा। तो ऐसे करते करते लोग पूरा ब्लॉग को देख लेते हैं। तो हर एक वीडियो में आपको पहले स्टार्टिंग में ओवरव्यू देना है कि ताकि लोगों को समझ में आए कि आप उस वीडियो में क्या बताने वाले हो, और उससे क्या होगा कि लोग आपके वीडियो को पूरा देखेगा। लाइक अभी भी ये मैं जो वीडियो बना रहा हूँ, मैंने स्टार्टिंग में क्या बोला, मैंने स्टार्टिंग में ऐसे ही स्टार्ट किया था। मैंने बोला कि आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को जो है Mr beast के बारे में बताऊंगा, जो कि बहुत बड़े यूट्यूबर है, 95 मिलियन सब्सक्राइबर्स है। तो मैंने भी ओवरव्यू ही दिया पहले, तो आपको भी ये काम करना है अपने चैनल पर, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर और कुछ पॉइंट्स के बारे में उन्होंने बात किया, लाइक कि ज़्यादा व्यूज़ कैसे आता है। तो उन्होंने यही चीज़ बताया जो कि मैं भी बताता हूँ, हर एक यूट्यूबर बताता है। उन्होंने बताया कि सीटीआर पे ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना है कि क्लिक थ्रू रेट हम कैसे बढ़ा सकते हैं। ये क्लिक थ्रू रेट कैसे बढ़ता है, जितना ज़्यादा आप थंबनेल बेटर बनाओगे आपका क्लिक थ्रू रेट बढ़ेगा। तो मेन यहाँ थंबनेल पे आपको फोकस करना है, उन्होंने वही बोला। उसके बाद उन्होंने बोला कि ऑडियंस रिटेंशन आप जितना ज़्यादा बढ़ाओगे, आपका वॉच टाइम जितना ज़्यादा आएगा उतना ज़्यादा आपका व्यूज़ का जो है बढ़ने की संभावना बढ़ती है, क्योंकि यूट्यूब आपके वीडियोज़ का इंप्रेशंस भेजता है। तो ये सब चीज़ ये भी बोले जो कि कॉमन चीज़ है, हर एक वीडियो में मैं भी बताता हूँ कि आपको सीटीआर बढ़ाना है तो थंबनेल बेटर होना चाहिए, आपको ऑडियंस इंगेजमेंट बढ़ाना है, रिटेंशन वॉच टाइम बढ़ाना है तो आपका वीडियो इंटरेस्टिंग होना चाहिए, कंटेंट अच्छा होना चाहिए। स्टार्टिंग में जैसे आप ओवरव्यू दोगे तो उसमें भी आपका ऑडियंस रिटेंशन बढ़ता है, लोग देखने का जिज्ञासा जाग जाता है कि वीडियो में देखेंगे आगे क्या आएगा। अगर दोस्तों आप लोग ये सब चीज़ों पे ध्यान दोगे, thumbnail, audience retention, watch time, इससे क्या होता है कि आपकी यूट्यूब जो है ना आपके चैनल को बूस्ट करता है, ठीक है, ये काफ़ी ज़्यादा बूस्ट करता है अगर आप ये सब चीज़ों पे ध्यान देके करें, इंप्रूव करोगे तो। और एक चीज़ दोस्तों इन्होंने बोला कि आपको हमेशा ट्राई करना है अपने चैनल पर clickable, clickable thumbnail and title लगाने का।
ठीक है, क्लिकेबल थंबनेल और टाइटल क्या होता है, इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा अभी बात करेंगे। थंबनेल एंड टाइटल, ये चीज़ अगर आप करते हो तो ज़्यादा व्यूज़ आता है। ये चीज़ मैं भी अपने चैनल पर बखूबी अच्छे तरीके से करने की ट्राई करता हूँ। लाइक थंबनेल तो हो गया, थंबनेल भी क्लिकेबल बनता है। जैसे कि थंबनेल को क्लिकेबल बनाने का मकसद, मतलब मेन पॉइंट यही है कि क्लिक बेट आप इसको मान सकते हो। क्लिक बेट के बारे में मैं हमेशा बोलता हूं कि आपको क्लिक बेट करना सीखना होगा। अगर आप क्लिक बेट करना नहीं सीखोगे तो आपका चैनल आप बूस्ट नहीं कर पाओगे। क्यों दोस्तों? क्योंकि आप जिस टॉपिक पे वीडियो बना रहे हो उस टॉपिक पे ऑलरेडी यूट्यूब पे काफ़ी सारे वीडियोस हैं, तो आपका वीडियो पे क्यों व्यूज आए, क्यों वायरल हो? तो ये काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है कि आपको क्लिकबेट करना आता है या नहीं। और क्लिकबेट आज के डेट पे हर एक बड़ा से बड़ा क्रिएटर तक क्लिकबेट करता है। लाइक अगर मैं थोड़ा सा यहाँ पर बताऊं कि रिसेंटली मिस्टर इंडियन हैकर काफ़ी बड़ा क्लिकबेट किए हुए हैं रिसेंट के वीडियो में। आप लोग कमेंट करके बताना कि क्या क्लिकबेट किए हुए हैं वो। अगर आपको नहीं पता तो इस पर भी मैं ट्राई करूंगा एक वीडियो बनाने की। हर एक यूट्यूबर क्लिकबेट करता है। एक और क्लिकबेट काफ़ी ज़्यादा एक बहुत बड़े क्रिएटर ने कुछ दिन पहले किया हुआ था, ठीक है, मिथ पैट, आप लोग जानते होंगे। ये सब मैं काफ़ी ज़्यादा मतलब कि रिसर्च करता हूँ, देखता हूँ कि कौन क्या कर रहा है यूट्यूब पे। तो मिथ पैट भी जो है एक वीडियो में काफ़ी बड़ा क्लिकबेट किए थे, कुछ महीने पहले का वीडियो है, आप लोग कमेंट करके गैस करो कौन सा वीडियो था। तो आप लोगों को मैं क्लिकबेट के बारे में ना एक डिटेल वीडियो भी बनाऊंगा कि आपको क्लिकबेट कैसे करना है, आखिर बड़े बड़े क्रिएटर्स क्लिकबेट कैसे करते हैं। आप क्लिकबेट करना जिस दिन सीख जाओगे ना, आपका वीडियो जो है सीटीआर बढ़ जाएगा, क्लिक थ्रू रेट। इसी को बोल, बोला जा रहा है क्लिकेबल थंबनेल बनाना। क्लिकेबल थंबनेल तभी बनता है जब आप क्लिकबेट करते हो। सेकंड है टाइटल। टाइटल दोस्तों आप लोग मेरे चैनल को ही नोटिस करना, मैं टाइटल हमेशा देखिएगा कि कुछ थोड़ा सा यूनिक लगाने की कोशिश करता हूँ, जो कि हर एक क्रिएटर से थोड़ा सा अलग होता है, जबकि टॉपिक सेम होता है, ठीक है। जो वीडियो मैंने बनाया वो वीडियो हो सकता है कि किसी और ने भी बनाया होगा वो क्रिएटर, लेकिन मेरा जो टाइटल होता है वो मैं थोड़ा सा ट्राई करता हूँ सबसे हटके लगाने के लिए, ठीक है। लाइक मेरा टेक वाला चैनल मैं थोड़ा सा यहाँ पर ओपन करके दिखाऊँ तो आप लोगों को ज़्यादा समझ में आएगा। मेरा टेक वाला चैनल यहाँ से निकल जाएगा, ये देख सकते हो Manoj dey. <clears throat> तो यहाँ पर मैं अपने चैनल पर आ गया, ठीक है। अब ये वाला जो वीडियो था Instagram reels monetization big update, यहाँ पर ये वर्ड जो मैंने यूज किया बिग अपडेट, इससे काफ़ी ज़्यादा क्या होता पता, मन में एक वही क्यूरियोसिटी जागना, लोगों के मन में क्यूरियोसिटी जाग जाता है कि बिग अपडेट क्या अपडेट आया है मोनेटाइजेशन से रिलेटेड देखते हैं। और इसी वीडियो में मैंने लिखा है थंबनेल में, ये देख सकते हो अब रील्स से भी पैसा मिलेगा, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, लिख दिया अब रील्स से भी पैसा मिलेगा लेकिन क्वेश्चन मार्क है। और वीडियो में मैंने बोला कि अभी इंडिया में ऐसा कोई भी अपडेट नहीं है, जब भी अपडेट आएगी तो मैं आपको वीडियो बना करके दे दूंगा। तो इसी को बोलता है दोस्तों थोड़ा बहुत क्लिकबेट करना, इसी को बोलते हैं क्लिकेबल थंबनेल बनाना एंड क्लिकेबल टाइटल लगना। टाइटल भी मैंने वैसा ही लगाया था, ठीक है। यूट्यूब मोनेटाइजेशन अपडेट और ज़्यादा मुश्किल हो गया, ठीक है। शुभ skeleton without face and वॉइस डेढ़ सौ के सब्सक्राइबर्स एक महीने में। तो ये सब क्या है, क्लिकेबल थंबनेल है, क्लिकेबल टाइटल ही है। तो ऐसे ही आपको भी अपने चैनल पर ट्राई करना है तो आपको क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आएगा। अगर आप बोलोगे कि मैं सिंपल तरीके से एकदम अच्छे इंसान जैसे यहाँ पर जो है सीधा सीधा लिख दूंगा, जो मेरे वीडियो में है वैसे लिख दूंगा, तो भाई व्यूज़ तो भूल जाओ कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ मिलेगा। थोड़ा बहुत क्लिकबेट करना बहुत ज़रूरी है इस टाइम पे। अब दोस्तों उन्होंने Mr beast ने एक और बात किया था इंटरव्यू पे कि हमें वीडियो जो हम बनाते हैं उसमें हमें क्या ध्यान रखना है। तो दोस्तों उन्होंने बहुत अच्छा बात किया कि आप जब भी वीडियो बनाते हो ना, तो आप ये देखो कि आपका जो प्रीवियस वीडियो था उसको लोगों ने कितना एंजॉय किया था। मतलब आज का वीडियो अगर आप अच्छा बना रहे हो, अगर आज का वीडियो अगर आप, आपका अच्छा बने तो आपका नेक्स्ट वीडियो में भी आपको ज़्यादा रिस्पॉन्स अच्छा देखने को मिलेगा। जैसे दोस्तों अगर इस वीडियो पे दो लाख व्यूज़ आता है, दो लाख लोग देखते हैं और ये वीडियो उन्हें कुछ इंफॉर्मेटिव लगता है, कुछ मज़ा आता है देखने में, कुछ सीखने को मिलेगा, तो जब मैं नेक्स्ट वीडियो भी डालूंगा तो उसमें भी 200 के व्यूज़ आने की संभावना बन जाती है, क्योंकि यहाँ पर लोगों ने काफ़ी ज़्यादा एंजॉय किया था मेरे पिछले वीडियो को, तो वो नेक्स्ट वाला वीडियो भी देखेगा कि हाँ ये तो वही बंदा है जिनका वीडियो मैंने देखा था। लाइक जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, मेरा रेगुलर व्यूअर नहीं है, मान लीजिए वो किसी ने पिछला वाला वीडियो जो है अननोन किसी ने देखा था, जो मेरा सब्सक्राइबर नहीं है, अननोन है, ठीक है, तो वो जब वो मेरे नया वीडियो, जब नेक्स्ट वाला नया वीडियो भी उसके पास अगर गया इन केस इंप्रेशन, तो वो मेरा नया वीडियो भी देखेगा, क्योंकि उन्होंने पिछला वाला वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंजॉय किया था। तो हमेशा उनका कहना यही है कि आप जब भी वीडियो बनाओ तो ट्राई करो कि वीडियो को बेहतर बनाने की और नेक्स्ट वाला वीडियो को और बेहतर बनाने की। ये अगर आप ट्राई करते हो तो आपका धीरे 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 चैनल क्या होगा, ज़्यादा बूस्ट होने लगेगा। ये भी उन्होंने कहा। और उन्होंने एक बहुत ही अच्छी बात कही थी कि उन्होंने बताया कि जब वो वीडियो शूट करते हैं ना, तो एक पंद्रह सेकेंड के शॉर्ट को लेने के लिए उनको कभी-कभी दस घंटा भी लग जाता है। ये सुन करके मुझे भी बहुत ऐसा लगा, एक पंद्रह सेकंड का शॉट लेने के लिए दस घंटा से भी ज़्यादा टाइम लग जाता है। इन्होंने खुद बोला उस इंटरव्यू में, ताकि वो बोलते हैं कि दस घंटा भले लग जाए उस पंद्रह सेकंड के शॉट के लिए, लेकिन उस शॉट को जब मैं वीडियो में दिखाऊं, लोग जब लोग देखे तो उन्हें लगे कि हाँ भाई कुछ एक्स्ट्रा है, कुछ नेक्स्ट लेवल चीज़ है, लोगों को मज़ा आए, भले समय लग जाए, मेहनत लगे, टाइम लगे, खर्चा हो, लेकिन मज़ा आना चाहिए लोगों को। और सबसे बड़ा फैक्ट यहाँ पर उनके चैनल ग्रो होने का वो ये चीज़ है कि उनके वीडियो में हमेशा पैसे से रिलेटेड बात होता है। लाइक उनके वीडियोस में ना बहुत सारा देखिएगा वो क्या करते हैं, प्राइस पूल रख देते हैं, जैसे दस हज़ार डॉलर, ये देखिए, ठीक है, यहाँ पर एक लाख डॉलर, हर एक चीज़ में देखिए एक लाख डॉलर, यहाँ पर तो दस लाख डॉलर। तो ये क्या है, पैसा वाला मैटर है। जब पैसा वाला मैटर आता है तो भाई जानते ही हो, पैसा सबको प्यारा है। जहाँ पैसे की बात होती है वहाँ पर ज़्यादा व्यूज़ आता है, ज़्यादा लोग उस वीडियो को देखते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्ट है इनके चैनल को बूस्ट होने का, जिसके वजह से आज 95 मिलियन सब्सक्राइबर्स है। तो दोस्तों इनके चैनल को हमने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करने के बाद मैंने आप लोगों को बताया कि कैसे आप अपने भी चैनल को इस तरह से इनके जो रूल्स हैं उनको अप्लाई करके आप लोग अपने चैनल को भी ग्रो कर सकते हो। अगर वीडियो पसंद आई, कुछ सीखने को मिला तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।